नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है मेरी यूट्यूब चैनल Gaon ka kisan kisan में। किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फूलगोभी की वैज्ञानिक खेती कैसे करें। इस वीडियो में हम फूलगोभी की खेती के बारे में संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं, तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बात करते हैं कि फूलगोभी की खेती के लिए उन्नत समय, उचित समय कौन सा माना जाता है। तो किसान भाइयों, बरसात के बाद सितंबर से अक्टूबर तक इसको हम कभी भी लगा सकते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं जलवायु। जलवायु कैसी होनी चाहिए फूलगोभी की खेती के लिए। तो किसान भाइयों, फूलगोभी का जो पौधा होता है वो ठंडी जलवायु वाला होता है। इसके लिए 15 से 25 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान की आवश्यकता होती है। बात करती हैं उपयुक्त मिट्टी की, तो बलुई दोमट मिट्टी बहुत अच्छी मानी जाती है, जिसका पीएच मान सात से कम होना चाहिए। इसकी खेती के लिए भूमि को अच्छी तरह से समतल कर लेना चाहिए और जल निकासी का भी माध्यम बना लेना चाहिए। बात करते हैं उन्नत किस्मों की, तो पूसा दीपाली, पंथ गोभी टू, पूसा कार्तिक, पूसा अर्ली सेंट्रिक, पटना अगेती, सिलेक्शन 327, सिलेक्शन 328 आदि हैं। आप अपने हिसाब से इसमें से किसी एक बीज का चुनाव कर सकते हैं। बात करते हैं कब करना चाहिए इसको, तो बताया सितंबर से अक्टूबर, यानी बरसात के बाद सितंबर से अक्टूबर तक आप कभी भी इसको लगा सकते हैं। अब करते हैं खेत की तैयारी। किसान भाइयों, खेत को तैयारी करने से करने के लिए सितंबर के पहले सप्ताह में खेत को दो बार अच्छे से जुताई कर लेनी चाहिए। उसके बाद गोबर की सड़ी हुई खाद को बिखेर करके दो से तीन जुताई देसी हल या कल्टीवेटर से कर देनी चाहिए। उसके बाद खेत में पाटा लगाकर समतल व भुरभुरी बना लें। खेत में पानी की निकासी की समुचित व्यवस्था कर लेनी चाहिए। बात करते हैं बीजों की बुआई, तो किसान भाइयों, बुआई दो तरीके से हम कर सकते हैं। एक तो बीजों की सीधी बुआई या दूसरी नर्सरी की पौध तैयार करके। तो मेरे हिसाब से नर्सरी तैयार करके ही पौधों को लगाना चाहिए, क्योंकि उससे थोड़ा अच्छी फसल होती है। उसके बाद बात करते हैं हम कितनी प्रति हेक्टेयर कितनी बीज की आवश्यकता होती है। तो 450 से 500 ग्राम बीज अगर है तो प्रति हेक्टेयर यानी एक हेक्टेयर के लिए काफ़ी होता है। रोपाई कैसे करें, तो रोपाई करने के लिए अगर हम सितंबर में, सितंबर के फर्स्ट वीक में या अगस्त में हमने, अगस्त के लास्ट में हमने नर्सरी तैयार कर ली है तो नर्सरी तैयार करने के बाद इसको हम शुरू सितंबर में या पंद्रह सितंबर तक इसको लगा सकते हैं। रोपाई कैसे करें तो पंक्ति से पंक्ति की दूरी 45 से 50 सेंटीमीटर रखनी चाहिए। पौधे से पौधे की दूरी 30 से 40 सेंटीमीटर रखें। पौध की रोपाई सायंकाल करनी चाहिए। उसके बाद हल्का पानी उसमें लगा देना चाहिए, जिससे कि जो पौधा है वो मुरझाए नहीं। बात करते हैं सिंचाई की, तो पौध लगने के बाद हल्की सिंचाई कर लेनी चाहिए। अब सिंचाई और उर्वरक प्रदान की बात करें तो 10 से 15 दिन के अंतर अंतराल पर सिंचाई कर लेनी चाहिए। और जैसे जैसे गोभी का पेड़ बढ़ता है तो उसमें हम यूरिया का हल्का छिड़काव भी करते रहना चाहिए, जिससे कि पौधा अच्छे से वृद्धि करता रहे। बात करते हैं खरपतवार नियंत्रण की, तो अगर फूल गोभी में खरपतवार उगाए हैं तो हम उसमें दो से तीन बार निराई गुड़ाई अवश्य करा दें। उसको हम खुरपी की सहायता से या हाथ से उखोड़ कर खरपतवारों को निकाल करके एक गड्ढे में दबा दें, जिससे कि खरपतवार की प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी। उसके बाद बात करते हैं हम कटाई कब करें, तो जब फूल गोभी का फूल उचित आकार से ठोस दिखाई देने लगे तो फूल गोभी का काटने का समय आ जाता है। फूल को काटते समय कुछ सावधानियाँ बरतनी चाहिए, जैसे कि फूल पर खरोंच या रगड़ ना लगने पाए, जिससे कि मार्केट में जाकर के उसका कम दाम मिले, और उसको डंठल से नीचे से काटना चाहिए। कमाई की बात करते हैं तो प्रति हेक्टेयर लगभग 200 से 400 कुंटल तक पैदावार मिल जाती है। अगर सही भाव में अगर ये मिल जाए तो हम इसमें काफ़ी मुनाफा कमा सकते हैं। तो किसान भाइयों, ये रही फूल गोभी की उन्नत खेती के बारे में संपूर्ण जानकारी।